हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने जो पढ़ा था वो पढ़ा था विद्युत क्षेत्र के विषय में, इलेक्ट्रिक फील्ड के विषय में। चूँकि एनसीईआरटी में नेक्स्ट जो एग्जाम्पल दिया है वो विद्युत क्षेत्र से रिलेटेड है, एग्जाम्पल 1.9 ये एग्जाम्पल है। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस भी जो एक्सरसाइज में दिए हुए हैं वो भी देखेंगे। फिलहाल एक क्वेश्चन है, मैं आपको अलग से समझा देता हूँ इसे। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है कि दो चार्ज ऐसे यहाँ रखे हुए हैं और इनकी जो डिस्टेंस है 0.1 सेंटीमीटर है। ये टेन टू की पावर माइनस एट कूलाम और ये टेन टू की पावर माइनस एट कूलाम है। ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव। जो क्वेश्चन गिवन है, क्वेश्चन वो इस प्रकार गिवन है कि इसने तीन पॉइंट बनाए हैं, एक तो ये, एक यहाँ और एक ये, इनके मिड पॉइंट, यानी कि ये इसका नाम ए, ये बी और ये सी। इन तीन पॉइंट्स पर आपको विद्युत क्षेत्र बताना है कितनी होगी, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होगी। अब जो ये डिस्टेंस है, क्योंकि चित्र गिवन है, ये क्वेश्चन में गिवन है, तो ये जो डिस्टेंस गिवन है ये भी 0.1 सेंटीमीटर है। और जो ये पॉइंट है, ये जो डिस्टेंस है इस पॉइंट की, इस पॉइंट से, इस चार्ज से, वो 0.05 सेंटीमीटर है। तो हमें एक एक करके निकालना है। तो पहले हम इस ए पॉइंट पर निकाल लेते हैं। अगर हम ए, ए को देखें, ये ए है, अगर ए को देखें तो इस पर दो विद्युत क्षेत्र की तीव्रताएं होंगी। क्योंकि हमें पता है अगर नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की जो डायरेक्शन होगी वो इस ओर होगी, रेडियल, और इससे दूर होगी। तो अगर ध्यान दें इस पॉइंट पर, चूंकि Q2 जो है नेगेटिव है और Q1 जो है पॉजिटिव है, तो पहले A पर निकाल लेते हैं, फिर B पर और फिर C पर। A पर Q1 के कारण जो डायरेक्शन होगी विद्युत क्षेत्र की E1 राइट साइड में होगी और E1A लिख देते हैं इसे। और जो Q2 के कारण होगी वो यहीं दूसरा साइन बना, इससे बना देता हूं मैं। ये जो डायरेक्शन होगी, ये दूसरा जो होगा E2A, दोनों इस डायरेक्शन में होंगे। तो E1 Q1 के कारण A पर विद्युत क्षेत्र क्षेत्र ई वन ए लिखा हुआ है इसने, इससे क्लियर हो रहा है कि ए पर फाइंड कर रहे हैं और वन, वन के कारण है। तो ई वन ए जो गिवन है, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला होता है E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. इस फॉर्मूले में इसका वैल्यू रख लेते हैं हम नाइन इंटू टेन टू की power nine into Q one ten to की पावर एट अपॉन आर. चूँकि ये जीरो पॉइंट वन है तो हाफ हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव स्क्वायर। ये इस फॉर्मूले में वैल्यू रखी है हमने। अगर इसे सॉल्व करते हैं E one A nine into ten to की पावर नाइन और, अ, ये, अ, टेन टू सॉरी ये माइनस का एट है तो ये होगा माइनस एट, तो ये आ जाएगा टेन टू की power minus nine minus eight upon, इसे लिख सकते हैं हम फाइव इंटू फाइव और पॉइंट ये है तो टेन टू की पावर टू और इंटू टेन टू की पावर टू, ये पावर ऐड कर लेते हैं नाइन इंटू टेन टू की पावर टेन की power one upon five into five into ten to की पावर फोर, फाइव टू जा टेन, नाइन टू जा eighteen, eighteen upon five into ten to की पावर फोर, यानी कि ये आपका आ जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव सिक्स जा थर्टी इंटू टेन टू की power four newton per coulomb. E one A direction जो होगी इसकी राइट साइड होगी, मैं आर लिख देता हूँ राइट साइड। अगर इसी प्रकार ई टू ए निकालें, चूंकि क्यू टू का परिमाण उतना ही है जितना कि क्यू वन का था, और चूंकि ये डिस्टेंस ली थी यहाँ पर हमने, यहाँ ये डिस्टेंस ले रहे हैं, दोनों सेम है, तो यानी कि सेम, अ, इसका, अ, कन-, अ, जो इसके परिमाण है वो सेम है, तो सॉल्व ऐसे ही करेंगे, ये आएगा, ये होगा, ये होगा, सॉल्व करेंगे तो यही आएगा। तो इसे मैं लिख देता हूँ three point six into ten to की पावर फोर न्यूटन पर कुलाम, ये भी क्या होगा, राइट साइड होगा। अगर मैं ई लिख लूँ ए पर, ई ए, ई ए कितना हो जाएगा आपका, E one A plus E one two A, तो ई ए भी राइट साइड ही होगा। डायरेक्शन इसकी बताते चलते हैं, इन दोनों को ऐड करेंगे seven point two into ten to की पावर फोर न्यूटन पर कूलाम, यानी कि, अ, ये आपका आ जाएगा ई ए, ए पर विद्युत क्षेत्र, ये भी राइट साइड ही। इस प्रकार हम ए पर फाइंड कर सकते हैं। अब सेकंड जो पॉइंट पूछा है उसने ए के बाद बी पर पूछा है। अभी यहाँ तो जगह नहीं है, आप देख सकते हैं इस बी को बनाने के लिए यहाँ जगह नहीं है, अ, तो एक काम कर लेते हैं, हम वहाँ से समझ लेते हैं बी के लिए। चूँकि हमें बी पर फाइंड करना है तो बी के लिए पहले इस वाले चार्ज के कारण बी पर निकालेंगे और फिर इस वाले चार्ज के कारण बी पर निकालेंगे। चूँकि Q2 नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, मैंने बताया नेगेटिव की ओर, यानी कि Q2 की तो ओर होगा, तो इसे लिख लेते हैं, एक इस पर होगा E टू बी और एक विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई वन बी, एक डायरेक्शन इधर और एक इधर। तो वन बी अगर लिखें, वन बी किसके कारण है, क्यू वन के कारण, तो ई वन बी फॉर्मूला यही यूज करेंगे, नाइन इंटू टेन टू की पावर नाइन। चूँकि ये distance zero point zero five same वही कंडीशन है, अ, चार्ज कितना है टेन टू की पावर एट माइनस के और जीरो पॉइंट जीरो फाइव का होल स्क्वायर सेम है, तो इसलिए मैं इसे भी डायरेक्ट लिख देता हूँ वन बी जो आएगा सेम सॉल्व करके यही आएगा three point six into ten to की पावर, अ, फोर न्यूटन पर कूलाम। लेकिन ये लेफ्ट साइड होगा, लेफ्ट साइड।
अभी E to B, E to B निकालते हैं। ई टू बी अगर निकालें, ये राइट साइड है, नाइन फॉर्मूला वही, टेन टू की पावर नाइन, टेन टू की power minus eight upon R square. R square में हमें डिस्टेंस ये लेनी है, चूँकि ये जीरो पॉइंट वन है, जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, तो ये हो जाएगा zero point one five square. इसे सॉल्व करें, नाइन इंटू टेन, इसे ऐड करेंगे तो टेन और टेन टू की पावर फोर यहाँ और फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन, फिफ्टीन सिक्स जा नाइन्टी, सिक्स इंटू टेन टू की पावर फोर अपॉन में फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा sixty, zero point four into ten to की power four E to B, ये होगा हमारा राइट साइड। अब अगर हम इसे सॉल्व कर लेते हैं, इसे रफ कर देते हैं, बी पर, तो ई बी जो होगा, यहाँ थोड़ा समझने वाली बात है, चूंकि फॉर्मूला होता है ई जो प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन आर स्क्वायर, यानी कि डिस्टेंस ज़्यादा होगी तो ई कम होगा, तो इसका मतलब ई टू बी कम है और ई टू बी ज़्यादा है, सॉरी ई वन बी ज़्यादा है, तो ये हो जाएगा इसका परिणामी, क्योंकि एक उस डायरेक्शन में एक इस डायरेक्शन में, तो माइनस होंगे E one B minus E two B. ये टू बी क्यों माइनस किया है, क्योंकि इसकी डिस्टेंस ज़्यादा है तो विद्युत क्षेत्र कम होगा। और E three point six ten to की power four, zero point four into ten to की पावर फोर, दोनों को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा three point six minus zero point four, three point two, three point two into ten to की पावर फोर, माइनस करके मैंने लिख दिया है ई बी। इस प्रकार हम बी वन न्यूटन पर कूलाम, इसकी जो डायरेक्शन होगी वो, अ, ये ज़्यादा है तो लेफ्ट साइड होगी, साइड। इस प्रकार हम इनके इस पॉइंट पर और इसी लाइन में किसी एक पॉइंट पर जैसे बी दिया था 0.5 डिस्टेंस पर, वो हमने फाइंड कर लिया। थर्ड है, अब वो फिगर मैं मिटा देता हूँ, आप इसे ध्यान रखेंगे, ये बी के लिए है और बी को अगर मैं यहाँ बनाना चाहूँ तो अभी थोड़ा सा ध्यान देंगे आप, मैं पीले कलर से बना देता हूँ। ये बी पॉइंट है और ये जो डिस्टेंस है 0.05 सेंटीमीटर है। ध्यान देंगे। अब इस पॉइंट पर निकालना है, क्योंकि ये पॉजिटिव है तो पॉजिटिव से दूर की ओर, यानी कि एक इधर होगा और Q2 की ओर एक ये होगा। इसे हम सी पॉइंट मानते हैं तो ई वन सी लिख देते हैं और इसे ई टू सी लिख लेते हैं। तो E one C, E one C, E one C क्या आएगा हमारा, ये डिस्टेंस ली जाएगी और ये डिस्टेंस दी है 0.1 सेंटीमीटर, गिवन है ये क्वेश्चन में। अब अगर 0.1 सेंटीमीटर लें और इसमें फॉर्मूला लगाएं जो यहाँ लगाया है, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देता हूँ, नाइन इंटू टेन टू की power nine into ten to की power minus eight upon distance zero point one, zero point one square. इसे सॉल्व करते हैं, नाइन इंटू टेन, क्योंकि ये पावर ऐड हो जाएंगी तो वन बचेगी, और अपॉन इंटू टेन टू की पावर वन यानी कि टू लिख देते हैं, और अपॉन में वन और वन आएगा तो सॉल्व हो जाता है। तो ये हो जाएगा आपका, अ, नाइन इंटू टेन टू की पावर थ्री न्यूटन पर कुलाम। इसी प्रकार डिस्टेंस यहाँ भी सेम ही है, Q two Q one same ही है, तो ये भी सेम ही आएगा, E two C, E two C. इसीलिए ये दोनों चूंकि परिमाण में दोनों बराबर है तो ये डिस्टेंस और इस सदिश की डिस्टेंस बराबर बनाई जाए। जबकि यहाँ पर जो ई टू जो बी पर बनाया था E one, E one B, ये बड़ा बनाया जाए और ये छोटा बनाया जाए, तो ई टू सी भी आपका हो जाएगा, अ, नाइन इंटू टेन टू की पावर थ्री न्यूटन पर कुलाम। चूँकि हमें इसका परिणामी निकालना है तो एक तरीका ये है कि ये, ये साइड ये साइड इक्वल है, तो ये एंगल ये 60 होगा तो ये 120 होगा, 120 डिग्री। तो E1 और E2 120 डिग्री लेके हम दो सदिशों के बीच परिणामी निकाल सकते हैं। लेकिन इसके लिए हम एक तरीका ये देखते हैं कि इसका एक परिणामी यहाँ लिया एक घटक और इसका भी, इसके दोनों घटक किए E1, मैं आपको ये रफ करके तब समझा देता हूँ, आप इतना नोट कर लें पहले, ध्यान देंगे। चूंकि E1C है तो E1C का एक घटक यहाँ किया E1C cos sixty, sixty degree और एक यहाँ हो जाएगा E1C sin 60, ये E1C sin 60। चूंकि E1C और इसके भी दो घटक करते हैं E2C cos 60 और दूसरा एक यहाँ आएगा E2C sin 60। चूंकि E2C और E1C इक्वल है तो ये कैंसिल होंगे, तो इसलिए परिणामी हम यहाँ लिख देते हैं C पर परिणामी तीव्रता, चलो इधर लिख देते हैं E is equal to C बराबर, ये दोनों ऐड हो जाएंगी E one C cos sixty, E two C cos sixty. चूँकि दोनों इक्वल हैं तो ई वन सी और ई टू सी इक्वल है ना, तो इसे लिख सकते हैं हम two E one C cos sixty. Cos sixty का वैल्यू हम लिख सकते हैं one upon two, one upon two, और टू से two cancel, E one C और ई वन सी का value nine into ten to की power three newton per coulomb E C. इस प्रकार हम सी पर विद्युत क्षेत्र के, और इसकी भी डायरेक्शन जो होगी वो राइट साइड होगी।
साइड। हालांकि हम इसे ऐसे भी, एक तरीका और था, अगर सी पर हमें निकालना चाहिए, चूंकि ये एंगल 120 है, तो चूंकि हम जो दो सदिशों का परिणामी निकालते थे E C is equal to E one C square E two C square two E one C E two C cos one twenty, चूँकि E one E two equal है तो ये हो जाएगा two E one C square plus two E one C square cos one twenty. यहाँ से ये ई वन सी कॉमन आ जाएगा, सी अंडर रूट क्या बचेगा आपका two, plus two cos one twenty. आप यहाँ पर वैल्यू पुट करके और ई वन का वैल्यू रख के भी सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन ये एक बार मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, अगर मान लो मैं ये सी पॉइंट मान लूँ और इस पर एक ये ई वन सी है और इस पर ई टू सी है, तो इसके दो, ये दोनों के एक घटक होगा इसका यहाँ, ये आ जाएगा E one C cos one two sixty degree और इसका एक घटक यहाँ आएगा इसके लंबवत E one C sine sixty degree. इसी प्रकार इसका करेंगे, ये भी यहीं आएगा E two C cos sixty और एक घटक यहाँ होगा E two C cos sine sixty. चूँकि ये और ये दोनों इक्वल है तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे और ये दोनों ऐड हो जाएंगे जो कि हमने यहाँ पर लिखे हैं। तो इस प्रकार हमने तीन पॉइंट पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, इस पूरी वीडियो में हमने न्यूमेरिकल किया है और मुझे लगता है कि ये न्यूमेरिकल आपको आगे भी, जो चीज़ें इसमें सिखाई गई हैं वो आगे भी काम आने वाली हैं। जब हम कुछ इस प्रकार का एक कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, दो चार्ज सेम चार्ज हैं, अपोजिट चार्ज हैं, तो वो अभी नेक्स्ट वीडियो में आएगा, फिर देखते हैं। लेकिन इसका आपको लाभ ज़रूर मिलने वाला है नेक्स्ट वीडियो में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।